साउथ अफ्रीका के स्टार स्पिनर इमरान ताहिर ने कहा है कि IPL के पिछले सीजन में चेन्नई सुपर किंग्स के लिए उनके हमवतन और पूर्व साउथ अफ्रीकी कप्तान फैफ डु प्लेसी को ड्रिंक्स ले जाते हुए देखा जाना उनके लिए बहुत दर्द भरा था। एक फ्रेंचाइजी के रूप में सीएसके कितनी अच्छी है, इसकी भी प्रशंसा इमरान ताहिर ने की है। लेग स्पिनर ने कहा है कि फ्रेंचाइजी और चेन्नई के फैंस अपने खिलाड़ियों को बेहद सम्मान देते हैं। भारतीय स्पिनर आर अश्विन के साथ यूट्यूब पर बात करते हुए इमरान ताहिर ने कहा, बेस्ट टीम मेरे दिल से चेन्नई है। मैं पूरी दुनिया में रहा हूँ। मैंने कभी किसी फ्रेंचाइजी से इतना सम्मान नहीं देखा। मैंने कभी किसी को अपने परिवार की इतनी अच्छी तरह से देखभाल करते नहीं देखा। चेन्नई के फैंस भी बहुत प्यारे हैं। उन्होंने आगे कहा, जब मैं वहाँ खेलता था तो एक अलग ही माहौल होता था और मुख्य कारण मैं उनकी कल्चर से प्यार करता हूँ। वे प्रदर्शन के बारे में बात नहीं करते हैं और हमेशा सहायक होते हैं और यही वह है जो मुझे Cricket में पसंद है। आप एक दिन प्रदर्शन करेंगे, यही उम्मीद सभी को रहती है। ताहिर ने यह भी कहा कि उनको नहीं पता कि उनकी सीएसके की प्लेइंग इलेवन में कब शामिल किया जाएगा, क्योंकि विदेशी खिलाड़ियों ने अपने पैर जमाए हुए हैं। वैसे आपको बता दें, साउथ अफ्रीकी इमरान ताहिर ने IPL 2020 में एक भी मैच अभी तक नहीं खेला है। टीम के खराब प्रदर्शन के बाद अब लग रहा है उनको अगला मैच खेलने को मिल जाएगा।